देखो यार 2023 हिट फ्लॉप ब्लॉकबस्टर डिजास्टर इन सबसे एकदम अलग कमबैक का साल रहा है। बड़े बड़े एक्टर्स वापस आ गए पब्लिक का दिल जीतने। और अब इस लिस्ट में एक और नाम शामिल होने वाला है, वो जिनकी एक्टिंग पे सवाल बहुत लोग उठाते हैं, लेकिन एक फिल्म है जो सबका मुंह बंद कर सकती है, मेरा भी। समझदार लोग समझ गए होंगे, बात हो रही है tiger shroff की, जिनकी लास्ट मूवीज को पब्लिक ने टोटल इग्नोर मार दिया क्योंकि फिल्म कम कॉमेडी शो ज्यादा थी वो। एक चीज होती है हीरोपंती, फिर आता है ओवर कॉन्फिडेंस और उससे भी ऊपर टाइम वेस्ट करना। पब्लिक ने तीसरे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट किया और टाइगर की मूवीज पिट गई। लेकिन हार के जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं, ये डायलॉग सुनकर हम बड़े हो गए और अब इसको रिपीट करने का वक्त आ गया है। ganapath ये है वो फिल्म जो tiger shroff को उनकी इज्जत और पब्लिक के दिल में जगह दोनों एक साथ वापस दिला सकती है। इतना कॉन्फिडेंस के साथ मैंने ये चीज इसीलिए बोली क्योंकि ganapath का सब्जेक्ट tiger shroff की बाकी मूवीज जैसा नहीं है, ये एक एक्सपेरिमेंटल फिल्म होगी। डिस्टोपियन फ्यूचर वाला कॉन्सेप्ट जो अक्सर बिग बजट हॉलीवुड मूवीज में ट्राई किया जाता है, उसको ganapath लेकर आने वाली है हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में। जैसे अभी प्रभास की बिग बजट फिल्म कल्कि का अनाउंसमेंट देखा आपने, वहां भी डिस्टोपियन फ्यूचर के थीम पे फिल्म को बनाया गया है। ganapath के अंदर बोल रहे हैं tiger shroff ज़ॉम्बीज वगैरह से भी पंगा ले सकते हैं। कुछ ऐसा सिनेमा बनेगा जो आज से पहले हमने देखा नहीं है। One man against the system वाला पैटर्न फॉलो किया जाएगा, जिसमें टेक्नोलॉजी का तड़का मार के लड़ाई को और ज्यादा डेडली एंड इंटरेस्टिंग बनाएंगे ये लोग। फिल्म दो पार्ट्स में बनाई जा रही है, तो पार्ट वन में कुछ अलग तरीके की एंडिंग एक्सपेक्ट करिए जिसमें अपना हीरो हारेगा और पार्ट टू में सबकी बैंड बजा देगा। tiger shroff फिर से एक बार एक्शन अवतार में नजर आएंगे, लेकिन ये कैरेक्टर बागी हीरोपंती इन सबसे बहुत अलग एकदम सीरियस टाइप का होने वाला है। फिल्म में अमिताभ सर भी मौजूद हैं जो शायद टाइगर के अगेंस्ट विलन वाला कैरेक्टर भी प्ले कर सकते हैं, और अमित सर जहां होते हैं वो फिल्म नॉर्मल नहीं होती। ganapath ना सिर्फ सब्जेक्ट वाइज बल्कि परफॉर्मेंस वाइज भी टाइगर के करियर का पूरा गेम बदल सकती है। छोटा सा जो डेट अनाउंसमेंट वीडियो आया था कुछ टाइम पहले, उसको सुनकर तो ऐसा ही लगता है इस बार tiger shroff कोई गलती नहीं करेंगे अपने कमबैक में। फिल्म के बारे में वैसे तो काफी सन्नाटा है, मेकर्स एकदम चुपचाप बैठे हैं, उनका कोई अपना रीजन होगा चीजें छुपाने का पब्लिक से। इवन अभी कुछ दिन पहले फिल्म की लीड एक्ट्रेस कृति सनन का बर्थडे आया था तो लोगों ने एक्सपेक्ट किया था फिल्म से कुछ अपडेट बाहर निकलेगा, बट ऐसा कुछ हुआ नहीं। इंतजार काफी लंबा हो गया, तारीख पे तारीख तारीख पे तारीख बढ़ती जा रही है कैलेंडर में। लेकिन अब tiger shroff फैंस के लिए गुड न्यूज बाहर आई है क्योंकि फिल्म से बहुत जल्दी एक ऑफिशियल अपडेट बाहर आने वाला है। फिल्म की रिलीज डेट 20 अक्टूबर है, वो अब ज्यादा दूर बची है नहीं, इसीलिए प्रमोशनल कैंपेन बहुत जल्दी शुरू होने वाला है। ganapath का teaser अगस्त एंड में या फिर सितंबर के शुरुआत वाले हफ्ते में रिवील किया जा सकता है, ऐसा कुछ सोर्सेज से पता चल रहा है। 7 सितंबर को जवान आने वाली है थिएटर्स में, तो बस उसके साथ अटैच करके ganapath का teaser भी लोगों तक पहुंचाने की प्लानिंग की जा रही है। लेकिन बॉस वो 20 अक्टूबर वाली रिलीज डेट मेरे हिसाब से तो उसको थोड़ा आगे पीछे खिसकाना बेटर ऑप्शन साबित होगा। पूछो क्यों? Because वहां पे इंडियन सिनेमा का सबसे एक्साइटिंग यूनिवर्स एलसीयू तैयार खड़ा है विद थालापति विजय एज लियो। उस फिल्म से पंगा लेना मतलब पूरे लोकेश सिनेमैटिक यूनिवर्स के सामने अपनी गर्दन हाथों में लेकर खड़ा हो जाना, बहुत टफ है उसको चैलेंज करना। अरे उससे बच भी गए तो खुद अपने बॉलीवुड में भी एक क्लैश होने वाला है उसी डेट पे। कंगना रनौत की फिल्म तेजस तैयार है 20 अक्टूबर को रिलीज के लिए, और कंगना की फिल्म जैसी भी हो एक्टिंग वाइज उनके सामने खड़ा होना बहुत टफ होता है। अब देखते हैं यार ganapath के मेकर्स कब नींद से जागते हैं और फैंस के बीच में जो हाइप है टाइगर के कमबैक का, उसका फायदा उठा पाते हैं या नहीं। पर्सनली मैं बस इतना बोलूंगी कि इस फिल्म के बारे में थोड़ा रिसर्च करते रहिएगा क्योंकि ये सबसे बड़ा सरप्राइज हो सकती है 2023 में।
में। tiger shroff के पास वैसे बड़े मियाँ छोटे मियाँ जैसा बिग बजट प्रोजेक्ट भी है लाइन में, लेकिन वो मल्टी स्टारर फिल्म है, वहाँ क्रेडिट नहीं मिलेगा सही से। अगर सच में कमबैक करना है तो भैया ganapath एकदम डू और डाई वाली फिल्म होगी फॉर tiger shroff. teaser आने दो, फिर उसका पोटेंशियल समझ आएगा आपको। चलो पब्लिक जी दिल खोलकर बताओ, टाइगर को गलती सुधारने का मौका आपकी तरफ से मिलेगा हाँ कि ना? ganapath को ग्रीन या रेड कौन सी लाइट दोगे? बोलो बोलो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको Instagram पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.